नमस्कार, जय हिंद, हरे कृष्णा और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने इस प्यारे से चैनल ias vision में। सो, आज का जो टॉपिक है जिसके बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं वो है अबाउट space mining. जी हाँ, space mining के बारे में हम लोग बात करेंगे। ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग फील्ड है। इस फील्ड में आने वाले 10 से 20 सालों में बहुत बड़े एक्सप्लोरेशंस होने वाले हैं। This field is going to be the next biggest talk of the upcoming 10 to 20 years. और टेक्नोलॉजिकली अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट्स की ओर हम लोग जा रहे हैं और अब हम लोग अब जो लोकल प्लेनेटरी स्पीशी है उससे इंटरप्लेनेटरी स्पीशीज की तरफ अगर हमें एक जायंट लीप लेनी है तो स्पेस एक्सप्लोरेशन को एक्सप्लॉइट करना, उस फील्ड के बारे में जितना हो सके उसको एक्सप्लोर करना हमारे लिए उतना ही ज़रूरी हो गया है। क्योंकि बात अब मार्स मिशंस की है। मार्स मिशंस से आगे आ, हम लोग अलग-अलग मून्स को भी टारगेट कर रहे हैं जो कि दूसरे प्लैनेट्स के हैं, जैसे कि यूरोपा हुआ, टाइटन हुआ, गैनीमीड हुआ। तो इन सारे के सारे आपने अगर जो लोग भी स्पेस साइंस में थोड़ा इंटरेस्ट रखते हैं उनको इस विषय में पता होगा कि ये कौन-कौन से नाम हैं, किन-किन से प्लैनेट्स के मून्स हैं ये और क्यों ये ज़रूरी हैं। और अगर ये भी देखा जाए तो हमारी जो पृथ्वी है, हमारा जो प्लैनेट है, हमारी अर्थ है, वहाँ पे जितने भी ये रिसोर्सेज हैं वो धीरे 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 डिप्लीट होते जा रहे हैं, धीरे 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 समाप्ति की ओर जा रहे हैं। सो that is why ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि हम अब उस टेक्नोलॉजी की तरफ देखना चालू करें, उस टेक्नोलॉजी की ओर देखना आरंभ करें जहां पे अब फ्यूचर लाई करता है। तो फ्यूचर कैसे लाई करता है, एक छोटा सा मैं आपको एग्जांपल बताता हूं। हमारे पूरे के पूरे solar system में मिलियंस, जी हाँ मिलियंस में asteroids हैं। asteroids वो छोटे-छोटे ग्रहों के पिंड होते हैं, छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं पत्थरों के जो कि घूम रहे हैं, राइट। और वो planets या फिर moons नहीं बन पाए, फेल हो गए, तो उन्हीं को हम लोग asteroids कहते हैं। तो अगर पृथ्वी की बात करें तो 1.7 ट्रिलियन यूएस डॉलर की, जी हाँ 1.7 ट्रिलियन यूएस डॉलर की इकोनॉमी है, माइनिंग की इकोनॉमी है। और उस माइनिंग की इकोनॉमी में आज दिन प्रतिदिन डिमांड्स बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, क्योंकि अगर हम लोग देखें तो हमारे घरों में भी शादियों में सोने, हीरे, जवाहरात, इन सब की बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है। फ्यूल्स की अगर बात करें तो पूरी दुनिया एनर्जी पे चल रही है और एनर्जी के बिना कोई काम हो ही नहीं पाएगा। So that is why fuels भी बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाते हैं। तो उसके लिए अगर हम लोग देखें तो जो हमारे कन्वेंशनल फ्यूल्स हैं जैसे कि कोल, पेट्रोलियम, ये सारे के सारे धीरे धीरे ड्राई अप होने जा रहे हैं।
तो इसी इंडस्ट्री में अगर बात की जाए तो मैं एक छोटा सा आपको एग्जांपल देता हूं कि एक बेन्यू करके एक छोटा सा एस्टेरॉयड है हमारे solar system में, जिसकी वर्थ छह सौ उनहत्तर मिलियन यूएस डॉलर की आंकी गई है। छह सौ उनहत्तर मिलियन यूएस डॉलर की, जी हाँ, रुपयों में आप 82 से मल्टीप्लाई करके कर लीजिएगा। 82 बिलियन यूएस डॉलर की यू यूयुगु करके एक एस्टेरॉयड है, उसका भी 82 यूएस बिलियन डॉलर्स। अब आप सोचिए कितनी ज्यादा वर्थ है। उसके अलावा 100 ट्रिलियन यूएस डॉलर का एक डाबेडा करके एस्टेरॉयड है, उसकी कीमत आंकी गई है। सो, कहने का मतलब यह है कि ये जो asteroids हैं इनकी वर्थ बहुत ज्यादा है, बिकॉज इनमें गोल्ड का होना, प्लेटिनम का होना और आयरन का होना। तो सवाल ये होता है कि अगर किसी तरीके से फ्यूचर में हम लोग इन सारे के सारे asteroids को हार्नेस कर भी लेते हैं, यूटिलाइज कर भी लेते हैं, तो सबसे बड़ी जो इशू रहेगा कि अगर इतना सारा गोल्ड, प्लेटिनम और सिल्वर या फिर आयरन मार्केट में अवेलेबल हो जाए, कॉपर अवेलेबल हो जाए, तो फिर इनकी जो प्राइस है वो अपने आप घट जाएगी। तो कहीं ना कहीं डिमांड सप्लाई वाला गेम है, है ना। सो दैट इज वाई ये एक बहुत बड़ी बात आ जाती है कि माइनिंग करें भी तो किसकी करें, नहीं अगर प्रेशियस मेटल्स की, प्रेशियस स्टोन्स की आप वहां पे माइनिंग करने जा रहे हैं और उनका इन्फ्लक्स आप बहुत सारा कर देते हैं, क्योंकि आप सोचिए कि हमारे अर्थ से बाहर से उसको लेके आना है, अगर उसको बाहर से लेके आना है तो छोटा तो लाएंगे नहीं आप, क्योंकि फिजिबल नहीं है, फिर आप बेचेंगे बहुत ज्यादा दामों में तो कोई मतलब नहीं है। फिर तो यही है कि आप बहुत सारा लेके आए, बहुत सारा लेके आए, यहाँ पे सप्लाई बढ़ जाएगी तो फिर डिमांड ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। सो, सवाल ये पैदा होता है कि माइनिंग करे भी तो करे किसकी, राइट। तो एक सॉल्यूशन, वन स्टेप सॉल्यूशन ये आता है कि हम लोग इन सिटू रिसोर्स यूटिलाइजेशन की तरफ जाएं। अब ये इन सिटू रिसोर्स यूटिलाइजेशन क्या है? जैसे सपोज कीजिए कि मून है, है ना, हमारे अर्थ के सबसे पास में अगर कोई सेलेस्टियल बॉडी है तो वो मून है, हमारा खुद का नेचुरल सैटेलाइट। अब वहां पे हमें पता है कि उसके साउथ पोल पे, उसके पोल्स पे वाटर के रिजर्व्स हैं, फ्रोजन फॉर्म में है। तो वहां पे आप एक क्या कीजिए, एक स्टेशन बना दीजिए जहां से आप वाटर माइन कर रहे हैं और अलग-अलग जगह पहुंचा रहे हैं। यानी कि जैसे मान लीजिए एक कंपनी गई, उसने ये सेटअप किया, उसके बाद में दूसरी जो स्पेस एजेंसीज हैं जैसे इंडिया की या फिर रशिया की और यूएस की, ये स्पेस एजेंसीज जाके वहां पे अपने एक्सप्लोरेशंस करते हैं, वहां पे अपने साइंटिस्ट को भेजते हैं, अपने एस्ट्रोनॉट्स को भेजते हैं और वहां पे रिसर्च चल रही है। रिसर्च कुछ भी हो सकती है, फॉर एग्जांपल कि स्पेस में कैसे ह्यूमंस को सर्वाइव करना है, आगे अगर स्पेस टूरिज्म बढ़ाते हैं या फिर हम यूं कहें कि इंटरप्लेनेटरी ट्रैवल भी एक पॉसिबिलिटी बनती है, तो उसके लिए तो पानी तो लगेगा, तो वहां से फिर वाटर का सप्लाई किया जाए। अब भी जैसे लोअर ऑर्बिट में या फिर मून और अर्थ के बीच में ही एक आ, आ, क्या कहते हैं उसे, एक रिफ्यूल स्टेशन अगर हम लोग बना दें तो ऐसा हो कि वहां से फ्यूल आ रहा है। अच्छा देखिए, फ्यूल के फॉर्म में भी वाटर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक तो बायोलॉजिकल सस्टेनेंस तो वो करता ही है, वो फैक्टर तो है ही। उसके अलावा अगर इसको ब्रेक किया जाए हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, तो जो जीरो एमिशन फ्यूल है हाइड्रोजन, वो भी यहाँ से प्रोड्यूस होता है, जो कि एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है अगर इसको हम लोग पा लेते हैं तो। तो उससे होगा क्या कि जो फर्दर स्पेस एक्सप्लोरेशन है, जैसे मार्स तक या फिर यूरोपा और गैनीमीड और इन सब की हम लोग बात कर रहे हैं, टाइटन इनकी बात कर रहे हैं, तो वो एक पॉसिबिलिटी बन जाएगा। और मेजॉरिटी जो सैटेलाइट्स है वो फ्यूल के रन आउट होने की वजह से ही उनको डिस्कार्ड कर दिया जाता है, उनको ले ऑफ कर दिया जाता है। लेकिन फिर क्या होगा कि अगर आपने लो Earth ऑर्बिट में एक रिफ्यूलिंग स्टेशन बना दिया तो सैटेलाइट्स भी रिफ्यूल कर सकती हैं। सो ये एक बहुत बड़ा एक एडवांटेज होगा। सो इसी को इन सिटू रिसोर्स यूटिलाइजेशन कहा जाता है, यानी कि जो आपने बाहर एक्सप्लोर माइन किया उसको वहीं पे आप यूटिलाइज कर लें, ठीक है। सो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है जहां पे किया जा सकता है, बजाय इसके कि लेके आना। क्योंकि मैं एक छोटा सा एग्जांपल बताऊं, बताता हूं कि 2010 में मानव इतिहास में सिर्फ 2010 में एक बार ऐसा हुआ है कि हायाबुसा मिशन था जापान का, और वहां से कुछ डस्ट पार्टिकल्स एस्टेरॉइड सैंपल्स आए हैं। मानव इतिहास में एक ही बार हुआ है। और जापानीज मिशन था, जापानीज मिशन था हायाबुसा 2010 में कुछ डस्ट पार्टिकल्स ही लेके आए। और अगर देखा जाए तो उसका पूरा कॉस्ट 250 मिलियन यूएस डॉलर का था। सो आप देखिए कितना ज्यादा महंगा है लेके आना करना, राइट। सो जो फ्यूचर है मेरे अकॉर्डिंग वो ये है, एंड इसी पे टारगेट भी करना चाहिए कि जो फॉर एग्जांपल आयरन भी अगर माइन हो रहा है या प्रेशियस मेटल्स भी माइन हो रहे हैं तो उनका वहीं पे यूटिलाइजेशन हो, एंड then further उसको आगे की तरफ जो ह्यूमन है वो एक ह्यूमंस जो हैं वो एक स्पेस फेयरिंग टेक्नोलॉजी के फॉर्म में बन के आए। अब इसमें बहुत सारी स्पेस एजेंसीज मिलके काम करेंगी, बहुत सारे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस है, गवर्नमेंट स्पेस एजेंसीज हैं, वो काम करेंगी। और जो जैसे बिलियनियर्स हैं आज की डेट में, जैसे एलॉन मस्क की बात करें, top two billionaires Elon Musk and Jeff Bezos, हालांकि गौतम अडानी आ गए हैं अब, बट Jeff Bezos की ब्लू ओरिजिन्स कंपनी को ले लें या इनकी space x को ले लें, तो ये कंपनीज ऐसी हैं जो कि ये जायंट लीप लेके आएंगी for sure for the humanity. And uh, मुझे ज़रा कमेंट सेक्शन में ये बताइएगा कि आपके हिसाब से फ्यूचर क्या है space Mining का और कैसा होना चाहिए, एंड इंडिया इसमें कितना वाइटल रोल प्ले करेगा, राइट। क्योंकि एक चीज़ छोटी सी अगर आप नोटिस करेंगे तो मून के साथ में क्या आसानी है कि इसके पास ग्रेविटी है, asteroids की कोई ग्रेविटी नहीं होती भाई, और asteroids की अगर कोई ग्रेविटी नहीं होती ना तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि हमें पूरे इक्विपमेंट्स को पहले उस एस्टेरॉयड के साथ अटैच करना पड़ेगा और फिर माइन करके और फिर आगे के प्रोसेसेस चालू होंगे। सो दैट इज वाई ये आने वाले 10-20 सालों में आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन मून अभी जो है, जो हमारा चंद्रमा है, वो सबसे ज्यादा वायबल ऑप्शन है इस काम को करने के लिए। एंड मैं कमेंट्स में जरूर आप लोगों से जानना चाहूंगा कि आप लोगों की क्या राय है, आप लोगों के क्या विचार है कि space mining और जो स्पेस एक्सप्लोरेशन है उसमें कैसे हेल्प कर सकते हैं, कैसे ह्यूमंस को एक स्पेस फेयरिंग स्पीशी बनने में वो हेल्प करेगी। आशा करता हूं आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो एंड, uh, ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस आते रहते हैं चैनल पे, इसको प्लीज़, uh, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड जितना हो सके इसे फैलाइएगा। मिलते रहेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।